सत्कुरू, क्या आप हमें बता सकते हैं कि दीक्षा का क्या महत्व होता है? दीक्षा निर्देशों की गठरी नहीं है. असल में किसी भी दीक्षा प्रक्रिया में निर्देश एक तरह का व्यावधान है. ये एक रुकावट है. मैं ऐसे रुकावट इसलिए कह रहा हूँ, क्यूंकि हम अभी भी निर्देश दे रहे हैं. क्यूंकि ज्यादा तर लोग, क्यूंकि आज वे सभी पढ़े लिखे हो गए हैं, हर चीज़ को बताना पड़ता है. या इसे इन दिनों छपा हुआ होना चाहिए. अगर आप उन्हें बताते हैं, तो भी ये काफी नहीं हैं, वो वे दीख्षा के निर्देशों का एक छपा हुआ कागस चाहते हैं. क्यूंकि वे सभी पढ़े लिखे हैं, उनका दिमाग शब्दों से भरा हुआ है, जीवन से नहीं. बहुत सारे शब्द, तो हर चीज लिखी हुई होनी चाहिए. यहां तक की कहना भी परियाप्त नहीं है, आपको इसे प्रिंट करना होगा. यह आपको इसे रिकॉर्ड करके उन्हें देना होगा, ताकि वे हेड़फोन लगाकर हर बार निर्देश सुन सकें. दीख्षा शब्दों की गठरी नहीं है. अगर हमें एक उपमा इस्तिमाल करनी हो, अगर आप बिजली के बारे में कुछ जानते हैं, बिजली की चीजों में आप मोटर और वैसी चीजों को जानते हैं, उसमें इंडक्शन नाम की एक चीज होती है. बिजली मौजूद होती होती है, मोटर मौजूद होती है, हर चीज होती है, लेकिन इंडक्शन स्विच के बिना ये नहीं चलेगी. सभी चीज़े वहां मौजूद हैं, लेकिन फिर भी कुछ नहीं होगा. क्यूंकि उर्जा का कोई संप्रेशन नहीं हुआ है, तो दीख्षा एक संप्रेशन की तरह है. आपके पास ध्यान में बनने की सभी चीज़े हैं, लेकिन वो नहीं होता. वो क्यूं नहीं होता? क्यूंकि ये स्रिष्टी भी इसी तरह घटेत हुई थी. अगर आप पारंप व्याख्या के अनुसार देखते हैं, वो एक तरीका है. अगर आप आधनिक व्यज्ञानिक तरीके से देखते हैं, तो ये वही बात है, जो एक अलग भाशा में कही गई है. आधनिक व्यज्ञान ये बात कह रहा है, कि कैसे सब कुछ खाली अंतरिक्ष था? अब वे खाली शब्द को हटा कर कह रहे हैं कि ये अंतरिक्ष था. वहाँ कोई भातिक्ता नहीं है, लेकिन वहाँ कुछ और मौजूद प्रतीत होता है. ये कुछ और क्या है, वो हम नहीं जानते. विज्ञान के अनुसार. और आज उन्होंने ऐसे प्रयोग किये हैं, जहां निर्वात की स्थिती में, अगर आप इसके चारों और एक खास उर्जा लगाते हैं, इसमें नहीं, इसके आसपास, अचानक वर्चुल प्रोटॉन और वर्चुल न्यूट्रॉन बाहर निकलने लगते हैं. इसका मतलब है कि स्रिजन सिर्फ इसलिए शुरू होता है, क्योंकि वहाँ उर उक्तपारणन है. वो जो है, वो भौतिक सृष्टी है. वो जो नहीं है, वो अस्तित्व का भौतिक आयाम है. तो शिव कार्थ है, वो जो नहीं है. शिव लेटे हुए थे, उनका शरीर पूरे ब्रह्मान में फेला हुआ था. लेकिन वे नहीं हैं, वे मौजूद नहीं हैं, उनकी कोई भौते कभी व्यक्ति नहीं है फिर शक्ति, उर्जा का एक खास आयाम आया और उनके चारों और नृत्य करने लगा और तब वे जीवित होट है, फिर वे अपने मूँ से आकाश गंगाओं को उगलना शुरू कर देते हैं ये स्रिष्टी की उत्पत्ति का सबसे उप्युक्त वरणन है अभी भी आकाश गंगाओं को उगलना, नई आकाश गंगाओं का पैदा होना ये लगातार हो रहा है, सिर्फ इसलिए क्यूंकि एक खास उर्जा ने इसे छुआ है स्रिजन के लिए जो कुछ भी जरूरी था, वो पहले से ही उनके अंदर था, लेकिन उन्हें इंडक्शन की जरूरत थी तो दीक्षा एक तरह की इंडक्शन प्रक्रिया है लेकिन दुर्भाग्य से, आज अगर मैं लोगों से सिर्फ यहां बैठने के लिए कहता हूँ, बाकी चीज़ें हम आपके लिए करेंगे, तो वे कुछ नहीं हो रहा है, वो कुछ कर क्यों नहीं रहे हैं आप से कुछ कहने की उम्मीद की जाती है तो क्या किया जाए, आधने एक समय में हम बहुत सी बाते करते हैं, आपके साथ हैंग आउट करते हैं आज अगर आप ध्यान लिंग मंदिर में जाकर बैठते हैं, तो बिना किसी निर्देश के आप ध्यान में हो सकते हैं मैं आपके साथ वो भी यहां कर सकता हूँ. क्या नाम है इनका यह लड़की? हीना? हीना आप UK में हैं. अगर आप वहां बस बैठने को तयार हों, तो मैं ऐसे अभी आपके साथ कर सकता हूँ. जहां भी आप हैं. लेकिन अभी आपको बहुत आप एक छात्र हैं. अभी भी पड़ रही हैं. शायद आप एक संभावना हैं. अभी पूरी शिक्षित नहीं हुई हैं. आपके दिमाग में धेर सारे शब्द हैं. केवल एक ही चीज जो आप समझती हैं, वो हैं शब्द. उसी के चलते निर्देश आएं. वरना दीक्षा निर्देश के बारे में नहीं है. इसमें वाके कोई निर्देश नहीं है. दीक्षा बस एक संप्रेशन प्रक्रिया है. ये एक उर्जा प्रक्रिया है. लेकिन हमें उर्जा के बारे में बात करनी होती है. हमें उर्जा के बारे में बहुत सी बातें करनी पड़ती उनके मूँ खोलने और कहने से पहले ओ, ऐसा है क्या गुरूओं के लिए मुश्किल समय बहुत ज्यादा बात करना अगर आप बातें न करें, तो कोई भी यहां नहीं होगा बहुत कम लोग वाकई समझ सकते हैं, अगर हम यहां बस बैठते हैं और स्पंदित होते हैं तो वे भी यहां बैठकर स्पंदित होंगे, उनकी संख्या कम है वैसे ईशा में यह संख्या बढ़ रही है, मुझे ज्यादा नहीं बोलना पड़ता लेकिन दुनिया के दूसरे हिस्सों में आपको बाते करनी होती हैं, बातें बातें और बातें करनी होती हैं और लोगों के साथ हैंग आउट करना होता है करना होता है